मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को प्रेस करिए जिससे लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलता रहे। Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज मैं आपके साथ rajma की बहुत ही आसान सी recipe शेयर करूंगी। बहुत ही झटपट से ये recipe तैयार होती है। इसमें हमें rajma को उबालने का कोई झंझट नहीं है। बस rajma को आप रात भर सोक करके रखिए और सुबह ये झटपट से आप इसको बना लीजिए। बहुत ही डिलीशियस और यमी ये बनकर तैयार होती है। राइस के साथ सर्व करिए। बहुत ही लाजवाब सी rajma की झटपट से बन जाने वाली recipe है। आइए देखते हैं इस आसान और यमी recipe को बनाने के लिए किन किन चीज़ों की ज़रूरत होती है और इसे कैसे बनाते हैं। तो rajma बनाने के लिए मैंने सबसे पहले एक प्रेशर कुकर लिया है, उसे मैंने फोर टेबल स्पून Oil डाला है। Oil को हम अच्छी तरह से गर्म हो जाने देंगे। मैंने मस्टर्ड Oil लिया है, आप जो भी Oil खाते हैं ले सकते हैं। दो तेज़पत्ता, एक बड़ी इलायची, हाफ टी स्पून ज़ीरा और दो मैंने सूखी लाल मिर्च ली है, वो हम इसमें डाल देंगे और ज़ीरा को अच्छी तरह से क्रैकल हो जाने देंगे। अब इसमें एक medium size के प्याज को मैंने बहुत ही ज़्यादा बारीक कट करके रखा है, वो हम इसमें डाल देंगे और प्याज को हम हाई फ्लेम पर अच्छी तरह से ब्राउन कर लेंगे। अच्छे से इसको चलाते हुए हमें इसे लाइट ब्राउन कलर कर लेना है। तो देखिए हमारी प्याज भी अच्छी तरह से लाइट ब्राउन हो गई है। अब हम इसमें वन टेबल स्पून अदरक और लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे और इसे भी मीडियम टू हाई फ्लेम पर अच्छी तरह से भून लेंगे जब तक अदरक और लहसुन का कच्चापन ख़त्म नहीं हो जाता। तो हमारा अदरक और लहसुन भी अच्छी तरह से भुन गया है। अब मैंने इसमें तीन medium size के टमाटर को बारीक कट कर लिया है, वो डाल देंगे और इसे भी मीडियम टू हाई फ्लेम पर अच्छी तरह से भून लेंगे जब तक हमारे मसाले टमाटर अच्छी तरह से सॉफ्ट नहीं हो जाते हैं। अब हम इसमें हाफ टी स्पून नमक ऐड कर देंगे, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड करिएगा। हाफ टी स्पून मैंने इसमें लाल मिर्च पाउडर ऐड किया है, वो भी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड करिएगा जितना तीखा आप खाते हैं। और हाफ टी स्पून ही इसमें मैंने कश्मीरी लाल मिर्च ऐड किया है, ये तीखा नहीं होता, इसे मैंने कलर के लिए डाला है। और अब हम इन सारी चीज़ों को अच्छी तरह से डेढ़ से दो मिनट तक भून लेंगे या तब तक भूनेंगे जब तक मसाले मसालों के साथ हमारा टमाटर अच्छी तरह से सॉफ्ट नहीं हो जाता। तो देखिए टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। अब मैंने एक कप rajma को रात भर के लिए भिगो के रखा था। ये देखिए जो भी rajma आप खाते हैं ले सकते हैं। इसे मैंने overnight soak करके रखा था, वो हम इसमें डाल देंगे और मसालों के साथ rajma को भी हम डेढ़ से दो मिनट तक मीडियम टू हाई फ्लेम पर भून लेंगे। तो देखिए मैंने rajma को भी अच्छी तरह से डेढ़ से दो मिनट तक भून लिया है मसालों के साथ में। अब हम इसमें हाफ टी स्पून Garam masala powder ऐड कर देंगे और उसे भी हम इसमें अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। तो देखिए सारे मसाले अच्छी तरह से भुन गए हैं, मसालों ने Oil छोड़ दिया है। और अब हम इसमें दो कप पानी ऐड करेंगे और पानी को अच्छी तरह से हम मिक्स करेंगे। उसके बाद हम इसकी लिड लगा देंगे और हम हाई फ्लेम पर इसमें एक सीटी आने देंगे। उसके बाद हम गैस की फ्लेम लो करके इसे पाँच मिनट तक लो फ्लेम पर कुक करेंगे। फिर हम गैस की फ्लेम ऑफ करके कुकर का प्रेशर अपने आप रिलीज़ होने देंगे। उसके बाद हम इसको खोल कर देखेंगे। तो मैंने इसे रख दिया है गैस पर, एक सीटी आएगी, उसके बाद हम लो फ्लेम पर पाँच मिनट तक कुक कर लेंगे। तो देखिए हमारा rajma कुक हो गया है, कुकर का प्रेशर अपने आप रिलीज़ हो गया है। आइए इसे खोल कर देखते हैं। तो देखिए rajma अच्छी तरह से गल गया है, इसे हम चेक कर लेते हैं।
ये देखिए अच्छे से सॉफ्ट हो गया है rajma. तो हम इसको एक बार मिक्स करेंगे, उसके बाद हम एक बोल लेंगे, उसमें हम एक कलछी rajma बोल में डाल देंगे और उसको हम अच्छी तरह से मैश करेंगे। उसके बाद हम इसको वापस से कुकर में rajma में डालकर मिक्स कर लेंगे। इससे rajma का टेक्सचर बहुत ही अच्छा होता है, देखने में भी अच्छा लगता है और खाने में तो ये लाजवाब है, तो ज़रूर से ट्राई करिएगा। देखिए हमारा डिलीशियस सा rajma बनकर रेडी है। अब हम इसमें हरी धनिया डाल देंगे। हरी धनिया आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा डाल सकते हैं। धनिया को भी अच्छे से मिक्स करेंगे, उसके बाद हम इसे सर्व करेंगे। बहुत ही डिलीशियस सा झटपट से हमारा rajma बनकर तैयार हो गया है। आइए इसे सर्व करते हैं। तो हमारा टेस्टी, डिलीशियस और यमी rajma बनकर रेडी हो गया है। उबालने का कोई झंझट नहीं, बस आप इसे overnight soak करके रखिए और फटाफट से इसे बना लीजिए। बहुत ही डिलीशियस ये बनकर तैयार होता है। राइस के साथ सर्व करिए, लंच में बनाइए, डिनर में बनाइए, बहुत ही डिलीशियस और यमी हमारा ये झटपट से rajma बनकर तैयार हो गया है। मेरी recipe पसंद आती है तो प्लीज़ इसे लाइक करिए, इसे अपने फैमिली और फ्रेंड में शेयर करिए। और अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप इसे एक बार सब्सक्राइब ज़रूर करिए। मेरी इस आसान और यमी recipe को एक बार ज़रूर ट्राई करिए। Thank you so much for watching my video.